Uttam classes study of science में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं आपका अपना SDSir. नमस्कार, हम पढ़ रहे हैं नाइट्रोजन युक्त क्रियात्मक समूह वाले कार्बनिक यौगिक जिसमें नाइट्रोजन का परमाणु होता है। दो यौगिक पढ़ लिए, दो क्रियात्मक समूह वाले कार्बनिक यौगिक पढ़ लिए हमने। एक पढ़ा था सबसे पहले एमीन, दूसरा पढ़ा था वो है बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड या डाइएजोनियम लवण। इनका अगर अध्ययन आपने नहीं किया है, इनके जो वीडियो अपलोड किए वो अगर आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे रहे हैं, वहाँ जाकर के आप इसका अवलोकन कर सकते हो। आज हम पढ़ेंगे जो तीसरा यौगिक है वो है साइनाइड एवं आइसोसाइनाइड। नाइट्रोजन युक्त क्रियात्मक समूह वाले कार्बनिक यौगिकों में तीसरा यौगिक है नंबर तीन पर, वो है साइनाइड एवं आइसोसाइनाइड। किसे कहते हैं कि ये एच सी एन के एल्किल एवं एरिल व्युत्पन्न होता है। किसके? एच सी एन के। तो हम ये कह सकते हैं ये, ये का मतलब साइनाइड एवं आइसोसाइनाइड, H C N hydrogen cyanide के एल्किल एवं एरिल व्युत्पन्न होता है। या तो इसमें हाइड्रोजन की जगह एल्किल समूह आ जाएगा या फिर कौन सा समूह आ जाएगा, एरिल समूह। एरिल, एल्किल, एच सी एन के एल्किल या एरिल व्युत्पन्न होता है, व्युत्पन्न होता है। यहाँ से हाइड्रोजन परमाणु का प्रतिस्थापन हो जाएगा, वहां पर या तो आ जाएगा एल्किल समूह या आ जाएगा एरिल समूह। किस प्रकार से आता है तो हम देखते हैं एच सी एन, ये हाइड्रोजन का परमाणु है और ये कार्बन है और ये नाइट्रोजन है। अब इस हाइड्रोजन के बंध बनाने की या संयोजी कोष में एक इलेक्ट्रॉन होता है या एकला बंध के द्वारा जुड़ जाएगा, और इसमें क्या होता है कार्बन के तीन इलेक्ट्रॉन बचे, वो तीन नाइट्रोजन के इलेक्ट्रॉनों के साथ बंध बना लेते हैं, इस प्रकार का यौगिक बन जाता है। इसे बोलते हैं हाइड्रोजन साइनाइड। क्या बोलते हैं इसको? Hydrogen cyanide, hydrogen cyanide, cyanide. और अगर यही समावयवी परिवर्तित हो जाता है, एन पहले आ जाता है और सी बाद में चला जाता है, इस प्रकार का अंत परिवर्तन हो जाता है, संरचना को परिवर्तित कर लेता है, तो क्या बन जाएगा, ये एच, ये एन और ये सी। ये यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है इसलिए एक बंध बनाएगा, कार्बन इसके साथ दो इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी करके द्विबंध बना लेता है। अब नाइट्रोजन के टोटल संयोजी कोश में इलेक्ट्रॉन होते हैं कितने, पांच, उसमें से बंध बनाने में काम कितने आ गए, तीन, पीछे कितने बचे, दो, वो दोनों इलेक्ट्रॉन इसको दे करके यहाँ पर एक बंध बना लेता है, उपसहसंयोजक बंध। कौन सा बंध बना लेता है, उपसहसंयोजक बंध। ऐसे यौगिक को कहा जाता है हाइड्रोजन आइसोसाइनाइड। क्या बोलते हैं इसको, हाइड्रोजन हाइड्रोजन आइसोसाइनाइड, आइसोसाइनाइड, साइनाइड। और इनके एल्किल या एरिल व्युत्पन्न, यहाँ से हाइड्रोजन परमाणु का प्रतिस्थापन हो जाता है, एल्किल समूह आ जाएगा, यहाँ से भी एल्किल समूह आ जाएगा, तो इस प्रकार का यौगिक बन जाएगा। जैसे एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं हम, वो है ये एल्किल समूह आया तो ये आ गया एल्किल, किस पर प्रतिस्थापित हो गया, सी एन पर। ओके जी, ये यौगिक बन गया। इस यौगिक को कहेंगे एल्किल, इस आर का मतलब तो एल्किल और सी एन का मतलब है साइनाइड, इसको बोलेंगे एल्किल साइनाइड। क्या बोलेंगे, एल्किल साइनाइड, साइनाइड। और इसमें सी एन परिवर्तित हो जाता है, एन सी बन जाता है, इस प्रकार का यौगिक बन जाता है, जिसमें अंत परिवर्तन समावयवी यौगिक भी कह सकते हैं इसको। और ये बन गया, जैसे ये आर तो है ही है, ये सी एन की जगह एन सी हो गया, तो यहाँ दो तो बनेंगे सहसंयोजक बंध, एक बनेगा उपसहसंयोजक बंध। ऐसे यौगिक को बोलते हैं एल्किल आइसोसाइनाइड। ये आर है, उसका मतलब तो है एल्किल, प्रतिस्थापित के रूप में लिखते हैं तब एल्किल, और एन सी को पढ़ेंगे हम आइसोसाइनाइड। क्या पढ़ेंगे, आइसोसाइनाइड। तो ये यौगिक होते हैं साइनाइड एवं आइसोसाइनाइड। यहाँ एल्किल की जगह एरिल समूह भी आ सकता है, तब उसको बोल देंगे एरिल साइनाइड और एरिल आइसोसाइनाइड, जो एरोमेटिक साइनाइड और आइसोसाइनाइड होते हैं। अब हम पढ़ते हैं इनका आगे नामकरण। साइनाइड और आइसोसाइनाइड का नामकरण किस प्रकार से किया जाता है, क्या पढ़ते हैं, नामकरण। तो अब हम देखते हैं नामकरण एल्किल साइनाइड और आइसोसाइनाइड का। पहले तो देख लेंगे हम साइनाइड का नामकरण, कौन से यौगिक का, साइनाइड का। साइनाइड का किस प्रकार से नामकरण किया जाता है, सामान्य एवं आईयूपीएसी। और उसके बाद हम नामकरण देख लेंगे आइसोसाइनाइड का, किसका, आइसोसाइनाइड का, साइनाइड। इसका भी पहले देख लेंगे सामान्य नामकरण, उसके बाद देख लेंगे हम आईयूपीएसी नामकरण, इनका नामकरण किस प्रकार से किया जाता है। सबसे पहले देख लेते हैं साइनाइड का नामकरण। इस साइनाइड में सबसे पहले ले लेते हैं साइनाइड के यौगिक। क्या ले लेते हैं, यौगिक। कौन कौन से यौगिक, एग्जाम्पल लेंगे, उदाहरण। फिर उनका पढ़ेंगे सामान्य नामकरण, सामान्य नाम, कौन सा नाम पढ़ेंगे, सामान्य नाम। और उसके बाद में पढ़ेंगे उनका आईयूपीएसी नाम, कौन सा नाम पढ़ेंगे हम, आईयूपीएसी नाम। तो साइनाइड का जो सामान्य नामकरण किया जाता है, सामान्य भाषा में इसको बोलते हैं, तो सामान्य भाषा में इसको बोला जाता है, जैसे ये मान लिया साइनाइड है आर सी एन, यहाँ पर एक अणुसूत्र लिख दिया, ये आर ये सी एन, इस प्रकार से भी इसको प्रदर्शित कर सकते हैं। तो इस आर को तो पढ़ेंगे हम एल्किल, क्या पढ़ेंगे? एल्किल, और इसको पढ़ेंगे साइनाइड। तो इनका सामान्य नामकरण किया जाता है एल्किल साइनाइड के अनुसार। किसके अनुसार किया जाता है? एल्किल साइनाइड के अनुसार किया जाता है। साइनाइड सामान्य भाषा में इसको बोलते हैं एल्किल साइनाइड। और आईयूपीएसी नामकरण करेंगे तब इसको पढ़ेंगे एल्केन, इस कार्बन सहित इसको क्या पढ़ेंगे? एल्केन, और इसको पढ़ेंगे नाइट्राइल। तो इनका आईयूपीएसी नामकरण किया जाता है, वो किया जाता है एल्केन नाइट्राइल के अनुसार। किसके अनुसार किया जाता है? एल्केन नाइट्राइल के अनुसार किया जाता है। कैसे करते हैं नामकरण, तो कुछ हम एग्जाम्पल देखते हैं, उदाहरण देखते हैं। जैसे ये है, जैसे ये कुछ यौगिक है, इनका नामकरण पढ़ते हैं। पहले सामान्य नामकरण पढ़ेंगे, फिर आईयूपीएसी नामकरण पढ़ेंगे। सामान्य नामकरण में इसको पढ़ते हैं, इसको तो पढ़ेंगे एल्किल और इसको पढ़ेंगे साइनाइड। इस सी एन समूह को तो क्या पढ़ेंगे? साइनाइड, और इसको क्या पढ़ेंगे? एल्किल। तो इसका नाम क्या हो जाएगा? एक कार्बन वाला यौगिक है, एक कार्बन वाले यौगिक को क्या बोलते हैं? मैथ, और एल लगा दोगे तो क्या बन जाएगा? मैथिल, और पीछे क्या लिख देना है? साइनाइड लिख देना है। तो इसका सामान्य नाम क्या हो जाएगा? मैथिल साइनाइड। फिर यहाँ पर देखोगे तो इस एक सी एन समूह है, यहाँ पर इस सी एन समूह को तो पढ़ेंगे हम साइनाइड, और इस पे कितने कार्बन है? दो, सी टू एच फाइव, दो कार्बन है, दो कार्बन को बोलते हैं एथ। तो इसका जो नाम बनेगा सामान्य नाम वो क्या बन जाएगा? एथिल, और पीछे क्या लिख देंगे? साइनाइड, साइनाइड। फिर अगले में यौगिक में देखोगे ये रहा सी एन, इस सी एन को तो क्या पढ़ेंगे? साइनाइड। इसमें कितने कार्बन है? एक दो तीन, तीन कार्बन को क्या बोलते हैं? प्रोप। तो इसका नाम क्या हो जाएगा? प्रोपिल, प्रोपिल साइनाइड, साइनाइड। फिर आगे देखेंगे तो अगले यौगिक में कार्बन परमाणु की संख्या कितनी है, ये देख लिया, ये बन गया एल्किल, ये बन गया एल्किल। ये क्या है? साइनाइड। एल्किल में जो कार्बन सी एन से जुड़ा हुआ है, ये रहा कार्बन इस सी एन से जुड़ा हुआ, उस पर एल्किल समूह की संख्या कितनी है? दो, इसलिए इसका नामकरण करेंगे। उससे पहले क्या लिखेंगे? आइसो। तो इसका नाम क्या हो जाएगा? आइसो। फिर इसमें कार्बन परमाणु की संख्या कितनी है? तीन, तो तीन कार्बन को बोलते हैं प्रोप, और अनुलग्न के रूप में लगा देंगे एल, तो प्रोपिल, और पीछे क्या लिख देंगे? साइनाइड, आइसोप्रोपिल साइनाइड। अगले में देखेंगे तो ये एक एल्किल में कार्बन परमाणु की संख्या कितनी है? चार। चार कार्बन को क्या बोलते हैं? ब्यूट। अनुलग्न के रूप में एल लगा देंगे तो क्या बन जाएगा? ब्यूटिल। पीछे क्या लिख देंगे? साइनाइड, ब्यूटिल साइनाइड। और जब भी कार्बन परमाणु की संख्या तीन या तीन से अधिक होती है और सीधी श्रृंखला में जुड़े होते हैं तो उससे पहले आप लिख सकते हो एन नॉर्मल, और इससे भी पहले क्या लिख सकते हो? एन, क्योंकि एल्किल समूह में कार्बन परमाणु की संख्या कितनी है? चार। अब देखते हैं हम इनका आईयूपीएसी नामकरण। आईयूपीएसी नामकरण में इसको पढ़ेंगे एल्केन और नाइट्राइल। एल्केन में इस पूरे समूह को बोलेंगे एल्केन, यह है एल्केन और इसको क्या पढ़ना है हमें? नाइट्राइल। तो ये ले लिया जैसे एल्केन, ये हो गया एल्केन। कितने कार्बन है? दो। दो कार्बन वाले यौगिक को क्या बोलते हैं? एथेन। एथ और एन लगा दिया एथेन, और पीछे क्या लिख देना है? नाइट्राइल, नाइट्राइल। तो नाम क्या हो गया? Ethane nitrile. अगले यौगिक में देखेंगे, अब इसमें देखते हैं दूसरे में, ये रहा कार्बन पर एल एल्केन और ये हो जाएगा नाइट्राइल। कितने कार्बन है? एक दो तीन, एक नंबर, दो नंबर और तीन नंबर। अंकन कर दिया। तीन कार्बन वाले एल्केन को क्या बोलते हैं? प्रोपेन, प्रोपेन। और पीछे क्या लिख देना हमें? नाइट्राइल, नाइट्राइल। ये हो गया इसका आईयूपीएसी नाम। अगले यौगिक का हम आईयूपीएसी नामकरण करेंगे तो ये तो रहा एल्केन और ये क्या बन जाएगा? नाइट्राइल। अंकन कर दिया, एक दो तीन चार, चार कार्बन को क्या बोलते हैं हम? ब्यूटेन। और पीछे क्या लिख देना है? नाइट्राइल। तो आईयूपीएसी नाम क्या हो जाएगा? Butane nitrile. क्या नाम हो जाएगा? Butane nitrile. अगले यौगिक का नामकरण करेंगे तो ये रहा एल्केन, ये कार्बन आना चाहिए। मुख्य श्रृंखला का चयन करेंगे तो एक दो तीन, एक दो तीन, कितने भी मैक्सिमम कितने कार्बन होते हैं? तीन। ये अंकन कर दिया, एक, ये दो, ये तीन। तीन कार्बन को प्रोपेन नाइट्राइल बोलेंगे, बट इससे एक ये प्रतिस्थापित समूह जुड़ा हुआ है। कौन से कार्बन से? दूस, दूसरे कार्बन से जुड़ा हुआ है, तो इसका नाम क्या हो जाएगा? ये नाम हो जाएगा, दूसरे पर जुड़ा हुआ है सी एच थ्री समूह, उसको क्या बोलेंगे? टू मेथिल। फिर कितने कार्बन है टोटल? तीन कार्बन है। तीन कार्बन को क्या बोलेंगे? प्रोपेन। और पीछे क्या लगा लेना है? नाइट्राइल। ये हो गया इसका आईयूपीएसी नाम two methyl propane nitrile. Last एक यौगिक और बचा है, इसमें देखेंगे तो ये हो गई मुख्य श्रृंखला, उसमें कार्बन परमाणु की संख्या देखेंगे तो ये एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पांच नंबर। पांच कार्बन वाले यौगिक को क्या बोलते हैं? एल्केन में पेंट, और एन लगा दिया तो पेंटेन, पेंटेन, और पीछे क्या लिख दिया? नाइट्राइल, नाइट्राइल। तो इसका आईयूपीएसी नाम हो गया पेंटेन नाइट्राइल। ये तो हो गया साइनाइड का आईयूपीएसी नामकरण। कौन से यौगिक का? साइनाइड का सामान्य एवं आईयूपीएसी नामकरण। अब हम दूसरा यौगिक है वो है आइसोसाइनाइड। कौन सा यौगिक है? आइसोसाइनाइड। इसका पहले तो ले लेंगे यहाँ पर एग्जाम्पल, और इसके भी दो तरह से नामकरण करेंगे। एक तो लिखेंगे सामान्य नाम, कौन सा नाम? सामान्य नाम, और एक पढ़ेंगे या एक लिखेंगे इसका आईयूपीएसी, नाम आईयूपीएसी भाषा में इसको क्या बोलते हैं? तो जो आइसोसाइनाइड होता है, इन आइसोसाइनाइडों को प्रदर्शित किया जाता है आर एन सी के द्वारा। किसके द्वारा प्रदर्शित किया जाता है? आर एन सी के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। ये आर है, सामान्य भाषा में नामकरण पढ़ेंगे तब इस आर को पढ़ेंगे एल्किल। क्या पढ़ेंगे? एल्किल। और ये जो एन सी है इसको पढ़ेंगे आइसोसाइनाइड। क्या पढ़ेंगे? आइसोसाइनाइड। एल्किल आइसोसाइनाइड के अनुसार इनका किया जाता है सामान्य नामकरण। आईयूपीएसी नामकरण की बात करें तो इस आर को तो पढ़ेंगे एल्किल ही, एल्किल ही पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? एल्किल। और जो एन सी है इसको पढ़ेंगे कार्बिल एमीन। क्या पढ़ेंगे? कार्बिल एमीन। इसको तो पढ़ेंगे कार्बिल, इसको क्या पढ़ेंगे? एमीन। तो इसका आईयूपीएसी नामकरण है वो किया जाता है एल्किल कार्बिल एमीन के अनुसार। किसके अनुसार किया जाता है? एल्किल कार्बिल एमीन के अनुसार किया जाता है। कार्बिल एमीन के अनुसार किया जाता है। एल्किल कार्बिल एमीन के अनुसार इनका किया जाता है आईयूपीएसी नामकरण। सामान्य नामकरण किया जाता है एल्किल आइसोसाइनाइड के अनुसार। अब कुछ हम एग्जाम्पल लिख देते हैं, फिर उनका पढ़ते हैं सामान्य एवं आईयूपीएसी नामकरण। जैसे ये कुछ एग्जाम्पल है, इनका सामान्य एवं आईयूपीएसी नामकरण पढ़ते हैं। सामान्य नामकरण में इसको पढ़ते हैं एल्किल और इसको पढ़ते हैं आइसोसाइनाइड। तो ये तो है आइसोसाइनाइड, ये तो क्या हो गया? आइसोसाइनाइड। ये एल्किल में कार्बन एक है, कार्बन एक वाले एल्किल को क्या पढ़ते हैं हम? मैथिल। तो इसका सामान्य नामकरण क्या हो जाएगा? मैथिल आइसोसाइनाइड। क्या हो जाएगा? आइसोसाइनाइड, मैथिल आइसोसाइनाइड। दूसरे यौगिक का नामकरण देखेंगे, ये तो है ही है, ये एन सी है, ये तो क्या है? आइसोसाइनाइड। और इसमें कार्बन परमाणु की संख्या कितनी है? दो। दो कार्बन वाले यौगिक को बोलते हैं एथ, और अनुलग्न के रूप में इल लगाएंगे तो बन जाएगा एथिल, फिर क्या बन जाएगा? आइसोसाइनाइड। आइसोसाइनाइड तो नाम हो जाएगा एथिल आइसोसाइनाइड। अगले में देखेंगे तो ये तो आइसोसाइनाइड है ही है, कितने कार्बन है इसमें? तीन। इसको छोड़ दें पीछे तीन कार्बन बचे, तीन कार्बन को बोलते हैं प्रोप, अनुलग्न के रूप में लगा लिया इल, तो क्या बन गया? प्रोपिल। पीछे क्या लिख दिया? आइसोसाइनाइड। आइसोसाइनाइड तो बन गया प्रोपिल आइसोसाइनाइड। अगले में देखेंगे तो ये तो है ही है, एनसी का मतलब आइसोसाइनाइड। ये जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है उस पर एल्किल समूह की संख्या कितनी है? दो, है ना। इस कार्बन पर एल्किल समूह की संख्या दो, इसलिए इसका नामकरण करने से पहले क्या लिखेंगे? आइसो। क्या लिखेंगे इसका नामकरण करने से पहले? आइसो। फिर मुख्य श्रृंखला में कार्बन परमाणु की संख्या या एल्किल समूह में कार्बन परमाणु की संख्या कितनी है? तीन। तीन कार्बन वाले एल्किल को बोलते हैं प्रोपिल। प्रोप और इल लगा दिया तो क्या बन गया? प्रोपिल। पीछे क्या लिख देंगे? आइसोसाइनाइड। आइसोसाइनाइड।
तो इसका आईयूपीएसी नामकरण हो गया आइसोप्रोपिल आइसोसाइनाइड। लास्ट एक यौगिक और बचा, ये तो बन गया आइसोसाइनाइड। कितने कार्बन है? एक दो तीन चार, चार कार्बन को बोलते हैं ब्यूट, अनुलग्न के रूप में इल लगाएंगे तो क्या बन जाएगा? ब्यूटिल, और पीछे क्या लिखना है हमें? आइसोसाइनाइड, आइसोसाइनाइड, तो नाम हो जाएगा ब्यूटिल आइसोसाइनाइड। क्या हो जाएगा भाई? ब्यूटिल आइसोसाइनाइड। ये हो गया इनका कौन सा नामकरण? सामान्य नामकरण। अब हम देखते हैं इनका आईयूपीएसी नामकरण। आईयूपीएसी नामकरण में भी इस आर को तो पढ़ेंगे एल्किल, और फिर इसको क्या पढ़ेंगे? कार्बिल एमीन। तो इसका नाम क्या हो जाएगा? मेथिल कार्बिल एमीन। इसका आईयूपीएसी नाम क्या हो जाएगा? Methyl carbyl amine, methyl carbyl amine, carbyl amine. दूसरे यौगिक का देखेंगे तो ये एल्किल है, दो कार्बन वाला एल्किल है, उसको बोलेंगे एथिल। नाम क्या हो जाएगा? एथिल कार्बिल एमीन, कार्बिल एमीन। अगले में देखेंगे कार्बन परमाणु की संख्या कितनी है? तीन, एक दो और तीन। तीन कार्बन को बोलते हैं प्रोप, इल लगा दिया तो बन गया प्रोपिल, और एन सी को क्या पढ़ेंगे? कार्बिल एमीन, कार्बिल एमीन। अगले का नामकरण करेंगे तो इसमें जिस कार्बन से एन सी समूह जुड़ा हुआ उस पर एल्किल समूह की संख्या दो है और टोटल कार्बन है तीन, इसलिए इसका नामकरण करने से पहले क्या लिखेंगे हम? आइसो। क्या लिखेंगे हम? आइसो, आइसो। फिर कार्बन परमाणु की संख्या तीन है, इसलिए इसका नाम क्या हो जाएगा? प्रोपिल, प्रोपिल, पीछे क्या हो जाएगा? कार्बिल एमीन, कार्बिल एमीन, क्योंकि इसका आईयूपीएसी नामकरण एल्किल कार्बिल एमीन के अनुसार किया जाता है और इसमें भी एल्किल आइसोसाइनाइड, तो पीछे इसमें लिखना है आइसोसाइनाइड और इसमें लिखना है कार्बिल एमीन। अगले का नामकरण करेंगे लास्ट का, तो इसमें टोटल कार्बन कितने हैं? चार। चार कार्बन को क्या बोलते हैं? ब्यूट। अनुलग्न के रूप में इल लगाया तो बन गया ब्यूटिल, और पीछे क्या लिख देना है? कार्बिल एमीन, कार्बिल एमीन। ये हो गया इसका कौन सा नामकरण? आईयूपीएसी नामकरण। ये एल्किल साइनाइड और आइसोसाइनाइड का सामान्य एवं आईयूपीएसी नामकरण है। एक बार वापस देख लेते हैं। एल्किल साइनाइड का सामान्य नामकरण किया जाता है एल्किल साइनाइड के अनुसार और आईयूपीएसी नामकरण किया जाता है एल्केन नाइट्राइल के अनुसार, और आइसोसाइनाइड का सामान्य नामकरण तो किया जाता है एल्किल साइनाइड के अनुसार और आईयूपीएसी नामकरण किया जाता है एल्किल कार्बिल एमीन के अनुसार। ये हो गई साइनाइड और आइसोसाइनाइड के सामान्य एवं आईयूपीएसी नामकरण। इसका ले लो एक बार स्क्रीनशॉट, फिर देखते हैं इनका विरचन।
ये तो हो गया भाई साइनाइड एवं आइसोसाइनाइड का सामान्य एवं आईयूपीएसी नामकरण किस प्रकार से किया जाता है। अब हम देखते हैं साइनाइड एवं आइसोसाइनाइड यौगिकों का विरचन, उनका निर्माण किस प्रकार से किया जाता है या उनको प्राप्त किस प्रकार से किया जाता है। अलग अलग विधियां पढ़ेंगे। सबसे पहली नंबर एक विधि है वह है एल्किल हैलाइड से। किससे भाई? एल्किल हैलाइड से। एल्किल हैलाइड, एल्किल हैलाइड से, जिसको आर एक्स के द्वारा भी प्रदर्शित कर सकते हैं। एल्किल हैलाइड की अभिक्रिया हम पहले पढ़ चुके हैं। एल्किल हैलाइड के रासायनिक गुणधर्म में यह अभिक्रिया हमने पढ़ी थी दस लेसन में। एल्किल हैलाइड की अभिक्रिया आयनिक यौगिक के साथ करवाते हैं। जैसे ये हमने यौगिक ले लिया, एल्किल हैलाइड में ले लिया C H three C L methyl chloride, और एक ले लिया हमने C H three C L, एक और ले लिया मेथिल क्लोराइड। एक यौगिक की अभिक्रिया करवाई हमने के सी एन के साथ, के सी एन के साथ करवाई, पोटेशियम साइनाइड के साथ अभिक्रिया करवाई। एक यौगिक की हमने अभिक्रिया करवाई सिल्वर साइनाइड के साथ। किसके साथ अभिक्रिया करवाई? सिल्वर साइनाइड के साथ। पोटेशियम साइनाइड है वो होता है आयनिक प्रवृत्ति का। कैसी प्रवृत्ति का होता है? आयनिक प्रवृत्ति का। इस कारण यहाँ पर एक यौगिक बनता है या मुक्त आयन बनता है, वो बनता है सी एन माइनस। कौन सा आयन बनता है? मुक्त ion C N minus, cyanide ion बनता है। इसमें लोन पेयर दान करने की क्षमता कार्बन की भी होती है और किसकी होती है? नाइट्रोजन की। दोनों बंध बना सकते हैं किसके साथ? इस कार्बन के साथ। तो दो तरह के बंध बनते हैं, एक तो बंध बनता है कार्बन कार्बन और एक बंध बनता है कार्बन नाइट्रोजन। इन दोनों बंध में से स्थायित्व ज्यादा किसका होता है? कार्बन कार्बन का। इसलिए यहाँ पर यौगिक बनेगा, वो बनेगा एल्किल साइनाइड। कौन सा यौगिक बनेगा? एल्किल साइनाइड। ये निकल जाएगा के सी एल बार और ये यौगिक बन जाएगा या उत्पाद प्राप्त हो जाएगा हमें। मुख्य उत्पाद के रूप में क्या प्राप्त होगा? C H three C N plus बाहर क्या निकल जाएगा? के सी एल, और ये बन गया मेथिल साइनाइड। क्या बन गया भाई? मेथिल साइनाइड का निर्माण हो गया, मेथिल साइनाइड बन गया। परंतु यही अभिक्रिया एल्किल हैलाइड की अभिक्रिया सिल्वर साइनाइड के साथ करवाते हैं तो ये जो सिल्वर साइनाइड होता है वो सहसंयोजक प्रवृत्ति का होता है। सहसंयोजक, संयोजक, सहसंयोजक प्रवृत्ति का होता है। इस कारण यहां से जो बंध है एजी और सी एन के बीच में ये नहीं टूटेगा, और ये नहीं टूटेगा, लोन पेयर दान करने की क्षमता केवल व केवल किसके पास होती है? नाइट्रोजन के पास होती है। और केवल नाइट्रोजन के पास होने के कारण यहाँ से सिल्वर हैलाइड तो निकल जाएगा बाहर, क्या बाहर निकल जाएगा? AgCl निकल जाएगा बाहर, और ये प्रतिस्थापित किस पर हो जाएगा? इस एल्किल समूह पर हो जाएगा। जैसे ही एल्किल समूह पर प्रतिस्थापित हो जाएगा बन जाएगा C H three N C plus बाहर क्या निकल जाएगा? AgCl, और ये बन गया मैथिल आइसोसाइनाइड। क्या बन गया? मैथिल आइसोसाइनाइड।
मेथिल आइसोसाइनाइड का निर्माण हो गया, आइसोसाइनाइड। तो ये तो बन गए, KCN के साथ अभिक्रिया करवाएंगे तब साइनाइड बनेगा और AgCN के साथ अभिक्रिया करवाएंगे तो आइसोसाइनाइड बनेगा। पहले भी पढ़ चुके हैं क्यों बनता है, क्योंकि ये आयनिक प्रवृत्ति का होता है, इस कारण एक मुक्त मूलक बनता है साइनो, उभयतंतुक लिगेंड है और इसका नाम क्या है, साइनो, जिसमें लोन पेयर दान करने की क्षमता या बंध बनाने की क्षमता कार्बन की भी होती है और नाइट्रोजन की भी होती है। एक कार्बन बंध लोन पेयर का दान करेगा या बंध बनाएगा तो कार्बन कार्बन के बीच में बंध बनेगा और नाइट्रोजन दान करेगा तो कार्बन नाइट्रोजन के बीच में बंध बनेगा। इन दोनों में से स्थायी कार्बन कार्बन का बंध ज्यादा होता है, इस कारण यहाँ पर एल्किल साइनाइड का निर्माण होगा मुख्य उत्पाद के रूप में। और यहाँ पर बनेगा एल्किल आइसोसाइनाइड, क्योंकि यह सहसंयोजक प्रवृत्ति का होता है, केवल बंध बनाने के लिए इलेक्ट्रॉन किसके पास है, यहाँ पर नाइट्रोजन परमाणु के पास है। नाइट्रोजन दान करेगा एल्किल समूह को तब बन जाएगा एल्किल आइसोसाइनाइड। ओके, ये तो हो गया एल्किल हैलाइड से साइनाइड एवं आइसोसाइनाइड का विरचन। दूसरी विधि है इसमें, वो है एमाइड से। कौन से यौगिक से? एमाइड से। एमाइड किसे कहते हैं? R C O N H two समूह को कहा जाता है एमाइड। एमाइड का अगर निर्जलीकरण किया जाता है फास्फोरस पेंटाऑक्साइड की उपस्थिति में तो निर्माण होता है एल्किल साइनाइड का। जैसे ये है amide C H three C double bond O N H two N H two, यहाँ पर हाइड्रोजन के कितने परमाणु जुड़े हुए हैं? दो परमाणु जुड़े हुए हैं, एन एच टू लिख दिया ये मैंने। इसका अपघटन किया जाता है या इसकी अभिक्रिया करवाई जाती है फास्फोरस पेंटाऑक्साइड उत्प्रेरक की उपस्थिति में, गर्म किया जाता है या अपघटित किया जाता है। जब इसको अपघटित करते हैं तो यहाँ से O और यहाँ से H2 अभिक्रिया करके निकल जाते हैं बाहर, किसके रूप में? जल के रूप में। ये पीछे क्या बच जाएगा? ये बन गया पीछे यौगिक सी एच थ्री, ये सी ट्रिपल बॉन्ड एन, मतलब किसका निर्माण हो गया? एल्किल साइनाइड का निर्माण हो गया, जिसमें क्या बन गया? मेथिल साइनाइड, मेथिल साइनाइड का निर्माण हो गया, मेथिल साइनाइड यौगिक का निर्माण हो गया। या फिर इसमें अभिक्रिया करवाई जाती है, एमाइड की अभिक्रिया करवाई जाती है थायोनिल क्लोराइड के साथ। एक अभिक्रिया और देख लेते हैं इसमें, एल्किल एमाइड है, उस एमाइड की अभिक्रिया करवाई जाती है थायोनिल क्लोराइड के साथ। जैसे ये ले लिया हमने एमाइड जो यहाँ पर लिया वही C S three C double bond O और ये ले लिया एन एच टू, ये एन और हाइड्रोजन के परमाणु कितने हैं? दो, तो ये पहला परमाणु और ये दूसरा परमाणु। अभिक्रिया करवाई जाती है थायोनिल क्लोराइड के साथ। किसके साथ अभिक्रिया करवाई जाती है? थायोनिल क्लोराइड के साथ, जिसका अणुसूत्र होता है ये S double bond O C L two, ये सी एल और ये C L, S O C L two, जिसको बोलते हैं थायोनिल क्लोराइड। जब इसकी अभिक्रिया इसके साथ करवाते हैं तो ये यौगिक हमें प्राप्त होगा। यहाँ से दो एच इस दो सी एल के साथ अभिक्रिया करके निकल जाएंगे बाहर एच सी एल के रूप में, और ये एस ओ इस ओ को लेकर के बाहर निकल जाएगा एस ओ टू के रूप में।
किसके रूप में? SO2 के रूप में, और ये उत्पाद प्राप्त हो जाएगा। मुख्य उत्पाद के रूप में भी क्या बन जाएगा? C H three C N plus सह उत्पाद के रूप में क्या बाहर निकल जाएगा? एक तो निकल जाएगा SO2 और एक क्या निकल जाएगा? टू एच सी एल। ठीक है, इस प्रकार से हमें ये यौगिक प्राप्त हो गया। इस यौगिक का नाम क्या है? एल्किल। एल्किल में कौन सा एल्किल? मैथिल, और सी एन का मतलब साइनाइड, साइनाइड, मैथिल साइनाइड का निर्माण हो जाता है। तो ये एमाइड से बन गया साइनाइड। ये यौगिक है, ये यौगिक कौन सा यौगिक है? एमाइड, एसिटामाइड। एसिटामाइड का निर्जलीकरण किया, ये अभिक्रिया है वो कौन सी है? निर्जलीकरण। एसिटामाइड का निर्जलीकरण करते हैं फास्फोरस पेंटाऑक्साइड की उपस्थिति में, तो किसका निर्माण होता है? साइनाइड का। या ये है एमाइड, एमाइड में कौन सा एमाइड है? एसिटामाइड। अभिक्रिया किसके साथ करवाई? थायोनिल क्लोराइड के साथ। किसके साथ करवाई? थायोनिल क्लोराइड के साथ। थायोनिल क्लोराइड के साथ करवाते हैं तो किसका निर्माण होता है? एल्किल साइनाइड का। सह उत्पाद के रूप में SO2 और HCl gas निकल जाती है बाहर। ये हो गया एमाइड से साइनाइड का विरचन या साइनाइड का निर्माण। अगली अभिक्रिया है वो है कार्बिल एमीन अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया? कार्बिल एमीन अभिक्रिया। नेम रिएक्शन है, बहुत बार पढ़ चुके हो आप, दो तीन बार। एल्किल कार्बिल एमीन अभिक्रिया है। प्राथमिक एमीन की अभिक्रिया क्लोरोफॉर्म और सार के साथ करवाई जाती है या क्लोरोफॉर्म के सारी विलयन के साथ करवाई जाती है, तो एल्किल आइसोसाइनाइड का निर्माण होता है। इसे कार्बिल एमीन अभिक्रिया कहते हैं। किस प्रकार की अभिक्रिया होगी कि प्राथमिक एमीन, जैसे ये ले लिया C two H five N H two, ये प्राथमिक एमीन है, इसकी अभिक्रिया करवाई जाती है क्लोरोफॉर्म। क्लोरोफॉर्म का अणुसूत्र होता है C H C L three, C H C L three व के ओ एच के साथ, क्षारीय विलयन के साथ जब अभिक्रिया करवाई जाती है तो यहां से तीन सी एल इन तीन के के साथ अभिक्रिया करके के सी एल के रूप में निकल जाएंगे बाहर। दो हाइड्रोजन के परमाणु ये है, एक ये है तीन और तीन यहाँ पर है छह, दो ऑक्सीजन के साथ तीन ऑक्सीजन परमाणु के साथ अभिक्रिया करके एच टू ओ के रूप में निकल जाएंगे बाहर। पीछे बचेगा C two H five N और यहां से आ जाएगा सी, तो क्या बन जाएगा? ये यौगिक बन जाएगा C two H five N C plus बाहर क्या निकल जाएगा? Three K C L, three K C L और फिर और सह उत्पाद के रूप में बाहर निकल जाएगा तीन एच टू ओ के अणु, और ये हमें प्राप्त हो गया। जो यौगिक हमें प्राप्त हुआ उसका नाम क्या है? एथिल आइसोसाइनाइड। दो कार्बन है इसलिए एथिल, और इसको क्या बोलते हैं? एनसी को आइसोसाइनाइड, आइसोसाइनाइड। ये बन गया एथिल आइसोसाइनाइड। और इस अभिक्रिया का नाम क्या है? कार्बिल एमीन अभिक्रिया, नेम रिएक्शन है, ये भी हम पहले तीन चार बार पढ़ चुके हैं। अगली अभिक्रिया ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से, अभिक्रिया नंबर चार आर एम जी एक्स से, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से किसका निर्माण? साइनाइड या आइसोसाइनाइड में से किसी एक यौगिक का विरचन होगा। जैसे यह है ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक, C H three M G X. इस गिरनियोर अभिकर्मक की अभिक्रिया करवाई जाती है क्लोरो साइनोबेन क्लोराइड के साथ। किसके साथ अभिक्रिया करवाई जाती है? साइनोक्लोराइड के साथ। ये ले लिया हमने, इसका नाम है साइनोक्लोराइड। क्या बोलते हैं इसको? साइनोक्लोराइड। साइनोक्लोराइड के साथ अभिक्रिया करवाई जाती है। जब अभिक्रिया करवाई जाती है तो ये मैग्नीशियम हैलाइड इस Cl के साथ अभिक्रिया करके मैग्नीशियम डाई हैलाइड के रूप में निकल जाता है बाहर, और ये साइनो समूह है इस पर प्रतिस्थापित हो जाएगा। तो क्या बन जाएगा भाई? ये बन जाएगा C H three C N plus magnesium dihalide निकल जाएगा बाहर। ये मैग्नीशियम है, इससे दो है, एक हेलोजन तो पहले से जुड़ा हुआ है, एक सी एल आकर के जुड़ जाएगा, मैग्नीशियम डाई हैलाइड निकल जाएगा बाहर, और ये हमारा उत्पाद प्राप्त हो गया। इस उत्पाद का नाम क्या हो जाएगा? मैथिल साइनाइड। क्या बोलेंगे इसको? मैथिल साइनाइड। तो ये प्राप्त हो गया किससे? गिरनियोर अभिकर्मक से। ये चार अभिक्रियाएं पढ़ ली, पहली एल्किल हैलाइड से, साइनाइड आइसोसाइनाइड दोनों ही बनते हैं, फिर एमाइड से केवल साइनाइड बनता है, फिर कार्बिल एमीन अभिक्रिया आइसोसाइनाइड बनता है, फिर हमने देखा गिरनियोर अभिकर्मक। लास्ट एक और अभिक्रिया देख सकते हैं, वो है कार्बोक्सिलिक अम्ल से। कार्बोक्सिलिक, कार्बोक्सिलिक अम्ल से कौन से यौगिक, कौन से? कार्बोक्सिलिक अम्ल से। कार्बोक्सिलिक अम्ल की अभिक्रिया करवाते हैं अमोनिया के साथ, बन जाता है कार्बोक्सिलिक अम्ल का, सॉरी कार्बोक्सिलिक अम्ल का अमोनियम लवण। जैसे ये अभिक्रिया देख लेते हैं हम, ये है सी एच थ्री, ये सी डबल बॉन्ड ओ, ये ओ, ये एच, कार्बोक्सिलिक अम्ल है, इसकी अभिक्रिया करवाई जाती है अमोनिया के साथ। ये करवा दी अमोनिया के साथ, तो बन जाएगा कार्बोक्सिलिक अम्ल का अमोनियम लवण। ये एन एच थ्री है, इस एच को ले लेगा, बन जाएगा एन एच फोर, ये बन जाएगा कार्बोक्सिलिक अम्ल का अमोनियम लवण। ये ओ और इससे आकर के जुड़ जाएगा एन एच थ्री, एक एच यहाँ पहले से है, क्या बन जाएगा एन एच फोर, इस पर प्लस और इस पर माइनस, बन गया कार्बोक्सिलिक यौगिक का अमोनियम लवण। फिर इसका किया जाता है अपघटन, तापीय अपघटन किया जाता है। जब तापीय अपघटन करते हैं तो यहाँ से बाहर निकल जाता है एच टू ओ। कौन सा अणु बाहर निकल जाता है? एच टू ओ। दो हाइड्रोजन के परमाणु यहाँ से निकलेंगे, एक ओ ये निकल जाएगा और बन जाएगा एमाइड। क्या बन जाएगा? एमाइड। ये यौगिक बन जाएगा C H three C double bond O, और यहाँ एन एच फोर है, वहां से दो हाइड्रोजन निकल गए, पीछे बच गया N H two, N H two. फिर इसका किया जाता है निर्जलीकरण। क्या किया जाता है? निर्जलीकरण। फास्फोरस पेंटाऑक्साइड उत्प्रेरक की उपस्थिति में, पी टू ओ फाइव की उपस्थिति में, यहाँ से और क्या निकल जाएगा? जल का अणु। ये यहाँ पर हमने देखा था, ये रहा एमाइड। निर्जलीकरण करेंगे, जल का अणु निकल जाएगा, किसका निर्माण हो जाएगा? एल्किल साइनाइड का। क्या बन जाएगा? C H three C N, C H three C N, और ये जल का अणु निकल गया बाहर। तो कार्बोक्सिलिक अम्ल की अभिक्रिया अमोनिया के साथ करवाई तो बन गया अमोनियम, अमोनियम एसीटेट।
अमोनियम एसीटेट, या कह सकते हो कार्बोक्सिलिक अम्ल का अमोनियम लवण। फिर उसका निर्जलीकरण किया या तापीय अपघटन किया तो क्या बन गया? एमाइड। और एमाइड का निर्जलीकरण किया तो क्या बन गया? Alkyl isocyanide means methyl cyanide. किसका निर्माण हो गया? मेथिल साइनाइड का विरचन या मेथिल साइनाइड का निर्माण हो गया। ये हो गए कार्बोक्सिलिक अम्ल के यौगिक से या कार्बोक्सिलिक अम्ल से साइनाइड का विरचन। और ये हो गई हमारे साइनाइड एवं आइसोसाइनाइड के विरचन की विधियां, पांच विधियां हैं, इनका ले लो एक बार आप स्क्रीनशॉट। ये तो हो गया भाई साइनाइड एवं आइसोसाइनाइड का नामकरण पहले पढ़ा, उसके बाद पढ़ा उनका विरचन कैसे किया जाता है। फिर हम देखते हैं इनके भौतिक गुणधर्म, साइनाइड और आइसोसाइनाइड की फिजिकल प्रॉपर्टीज किस प्रकार की होती है। तो सबसे पहले बात की जाती है अवस्था की। किसकी बात की जाती है? अवस्था की। तो निम्नतर साइनाइड और आइसोसाइनाइड दोनों ही रंगहीन द्रव प्रावस्था में होता है। निम्नतर, निम्नतर साइनाइड एवं आइसोसाइनाइड, साइनाइड और आइसोसाइनाइड द्रव प्रावस्था में होते हैं। कौन सी प्रावस्था में होते हैं? द्रव प्रावस्था में पाया जाता है, लिक्विड प्रावस्था में मिलता है, रंगहीन द्रव प्रावस्था में मिलता है। और उच्चतर सदस्य होते हैं, उच्चतर साइनाइड एवं आइसोसाइनाइड, साइनाइड एवं आइसोसाइनाइड क्रिस्टलीय ठोस होता है, क्रिस्टलीय ठोस प्रावस्था में मिलते हैं। ये तो हो गई इनकी प्रावस्था, क्रिस्टलीय ठोस प्रावस्था या क्रिस्टलीय ठोस अवस्था में मिलते हैं, एक ही बात है, प्रावस्था को चाहे अवस्था को। ये तो हो गई इनकी अवस्था किस प्रकार की होती है साइनाइड और आइसोसाइनाइड की। दूसरी बात की जाती है इनके गंध की। किसकी बात की जाती है? गंध की, कि इनकी सुगंध किस प्रकार की होती है या इनकी गंध कैसी होती है। तो जो एल्किल साइनाइड होता है, क्या होता है? Alkyl cyanide, R C N, alkyl cyanide होता है। ये तो होता है रुचिकर गंधयुक्त, रुचिकर गंधयुक्त होता है, रुचिकर गंध आती है। और जो आइसोसाइनाइड होता है, एल्किल या एरिल आइसोसाइनाइड, ये अरुचिकर गंधयुक्त होता है, अरुचिकर गंधयुक्त होता है। साइनाइड तो रुचिकर गंधयुक्त होते हैं और आइसोसाइनाइड अरुचिकर गंधयुक्त होते हैं। नंबर तीसरी बात की जाती है इनके क्वथनांक की। किसकी बात की जाती है? क्वथनांक की, बॉइलिंग पॉइंट की। तो ये साइनाइड और आइसोसाइनाइड है वो ध्रुवीय प्रवृत्ति के होते हैं। कौन सी प्रवृत्ति के होते हैं? ध्रुवीय प्रवृत्ति के होते हैं। इस कारण इनके क्वथनांक है वो उच्च होते हैं, अधिक होते हैं। पहली बात तो पूछ ले इनके क्वथनांक कैसे होते हैं, तो इनके क्वथनांक उच्च होते हैं और इसलिए उच्च होते हैं क्योंकि ये ध्रुवीय प्रवृत्ति के होते हैं। फिर बात की जाती है साइनाइड और आइसोसाइनाइड समावयवी।
समावयवी एल्किल साइनाइड और एल्किल आइसोसाइनाइड, इन दोनों की बात की जाती है तो एल्किल साइनाइड का जो क्वथनांक होता है, बॉइलिंग पॉइंट होता है, वो आइसोसाइनाइड की तुलना में क्या होता है, अधिक होता है। क्योंकि साइनाइड में बनता है, एल्किल साइनाइड में बनता है हाइड्रोजन बंध और आइसोसाइनाइड में हाइड्रोजन बंध का निर्माण नहीं होता है। जैसे हम एक एग्जांपल ले लेते हैं, एक ले लिया हमने methyl cyanide C H three C N और एक ले लिया हमने methyl isocyanide C H three N C. और अगर हम इनके क्वथनांक की बात करें तो मेथिल साइनाइड का क्वथनांक होता है वो होता है दो सौ पचपन केल्विन, सॉरी तीन सौ पचपन, थ्री फाइव फाइव केल्विन होता है। और आइसोसाइनाइड की अगर बात की जाती है तो थ्री थ्री टू केल्विन होता है। ये होता है इनके क्वथनांक। तो साइनाइड का ज़्यादा होता है और आइसोसाइनाइड का कम होता है। और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इनमें पाया जाता है प्रबल अंतराण्विक हाइड्रोजन बंध और इसमें प्रबल अंतराण्विक हाइड्रोजन बंध का निर्माण नहीं होता है। लास्ट एक पॉइंट और बात कर लें हम इनकी विलेयता की, और विलेयता भी किसमें, जल में विलेयता। तो साइनाइड और आइसोसाइनाइड कौन सी प्रवृत्ति के होते हैं, ध्रुवीय प्रवृत्ति के होते हैं। इस कारण जल में क्या है, विलय है। जल में क्या है भाई, विलय। अणुभार बढ़ेगा वैसे वैसे इनकी विलेयता के मान में क्या होगी, कमी। जल में विलय है, ये सीधा लिख देते हैं। क्यों जल में विलय है? क्योंकि ये कैसी प्रवृत्ति के होते हैं, ध्रुवीय प्रवृत्ति के होते हैं। अब समावयवियों की बात की जाती है, कौन से यौगिक की, समावयवी की। समावयवी की बात की जाती है तो समावयवियों में एल्किल साइनाइड एल्किल आइसोसाइनाइड की तुलना में अधिक विलय होता है। साइनाइड है वो एल्किल आइसोसाइनाइड की तुलना में जल में क्या होते हैं, अधिक विलय होते हैं। और जल में अधिक विलय इसलिए होते हैं क्योंकि एल्किल साइनाइड जल के साथ बनाते हैं अंतराणुक हाइड्रोजन बंध। एल्किल साइनाइड जल के साथ, जल के साथ अंतराणुक हाइड्रोजन बंध का निर्माण करता है। अंतराणुक हाइड्रोजन बंध, अंतराणुक हाइड्रोजन बंध का निर्माण करता है, निर्माण करते हैं। और अंतराणुक हाइड्रोजन बंध का निर्माण करने के कारण ही ये जल में क्या होता है, विलय होते हैं। जैसे एक हमने ले लिया मेथिल साइनाइड, अणुसूत्र क्या होता है, सी एच थ्री, ये सी ट्रिपल बॉन्ड एन। एक हमने ले लिया जल का अणु, जिसका अणुसूत्र क्या होता है, एच ओ एच, ये एच, ये ओ, ये एच। एक हमने और ले लिया मेथिल साइनाइड, ये ले लिया, इसको मैं इस प्रकार से लिख दिया C H three C N, ये हो गया। अब ये तो है एच और ये है एन, और हम जानते हैं जब हाइड्रोजन के पास फोन आता है, हाइड्रोजन के पास क्या आता है, फोन, मीन्स फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का परमाणु आता है, तो वो उसके साथ अंतराणुक हाइड्रोजन बंध का निर्माण करता है। तो ये हाइड्रोजन है और ये क्या है, एन।
आ गया एन, तो ये इसके साथ कौन से बंध का निर्माण करेगा? अंतरा अणुक हाइड्रोजन बंध का निर्माण करेगा, जिसको डॉट डॉट रेखा के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है या रेखांकित रेखा के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। ये हाइड्रोजन का परमाणु और ये नाइट्रोजन है, ये भी यहाँ पर क्या बना लेगा? हाइड्रोजन बॉन्ड का निर्माण कर लेगा। इस कारण ये जल में क्या होता है? अधिक विलय होते हैं। किसकी तुलना में? आइसोसाइनाइड की तुलना में। ये हो गए इनके भौतिक गुणधर्म। पहली है अवस्था, तो निम्नतर द्रव प्रावस्था में होता है, रंगहीन होते हैं और उच्चतर क्रिस्टलीय ठोस होता है। फिर गंध की बात की जाती है, साइनाइड की रुचिकर गंध होती है और आइसोसाइनाइड की अरुचिकर गंध होती है। फिर क्वथनांक की बात की जाती है, साइनाइड का अधिक होता है आइसोसाइनाइड में, समावयवी यौगिकों में इसलिए अधिक होता है क्योंकि साइनाइड में बनता है हाइड्रोजन बंध। जल में विलेयता की बात की जाती है तो ये ध्रुवीय प्रवृत्ति के होते हैं, जल में पूर्णतः विलय होते हैं। परंतु समावयवी यौगिकों में बात की जाती है तो साइनाइड के यौगिक आइसोसाइनाइड की तुलना में अधिक विलय होते हैं क्योंकि साइनाइड यौगिक है वो जल के साथ बनाते हैं अंतरा अणुक हाइड्रोजन बॉन्ड। किसका निर्माण करते हैं? अंतरा अणुक हाइड्रोजन बंध का निर्माण करते हैं। ये बना हुआ अंतरा अणुक हाइड्रोजन बंध, ठीक है। अब ले लो आप एक इसका स्क्रीनशॉट। अब है साइनाइड और आइसोसाइनाइड की केमिकल प्रॉपर्टीज, रासायनिक गुणधर्म किस प्रकार के होते हैं साइनाइड और आइसोसाइनाइड के, किस प्रकार की ये अन्य तत्वों के साथ रिएक्शन प्रदर्शित करते हैं। उसमें सबसे पहला है जल अपघटन। जल अपघटन, अपघटन तो साइनाइड और आइसोसाइनाइड का जल अपघटन किया जाता है, निर्माण होता है कार्बोक्सिलिक अम्ल का। पहले बनेगा एमाइड और एमाइड के बाद क्या बन जाएगा? कार्बोक्सिलिक अम्ल बन जाएगा। कैसे बनता है? जैसे ये ले लिया methyl cyanide C H three C N, इसका किया जल अपघटन मीन्स एच ओ एच के साथ अभिक्रिया करवाई। किसके साथ अभिक्रिया करवाई? एच ओ एच के साथ या एच टू ओ के साथ अभिक्रिया करवाई। अम्लीय माध्यम में होता है, एच प्लस आयन की उपस्थिति में होती है अभिक्रिया। ये हाइड्रोजन के दोनों परमाणु आ जाएंगे नाइट्रोजन पर और ऑक्सो समूह है वो प्रतिस्थापित हो जाता है किस पर? कार्बन पर। इस प्रकार का प्रतिस्थापन होगा। जैसे ही ये प्रतिस्थापन होगा बन जाएगा क्या? ये यौगिक बन जाएगा सी एच थ्री, ये सी और यहाँ पर क्या जुड़ा हुआ है? एन, इससे जुड़ जाएगा ओ, कौन सा समूह जुड़ जाएगा? ओ, और इससे जुड़ जाएंगे हाइड्रोजन के दो परमाणु और बन जाएगा एमाइड। किसका निर्माण हो जाएगा? एमाइड का निर्माण हो जाएगा। फिर इसका एक बार पुनः जल अपघटन किया जाता है। क्या किया जाता है? जल अपघटन। एच ओ एच के साथ अभिक्रिया करवाई जाती है। जैसे ही एच ओ एच के साथ अभिक्रिया करवाएंगे ये यहां से वियोजित हो जाएगा, बाहर क्या निकल जाएगी? अमोनिया एन एच थ्री, और किसका निर्माण हो जाएगा? कार्बोक्सिलिक अम्ल का। क्या बन जाएगा? सी एच थ्री, ये सी डबल बॉन्ड ओ, ये ओ एच, क्या बन गया भाई? कार्बोक्सिलिक अम्ल। कार्बोक्सिलिक, कार्बोक्सिलिक अम्ल का निर्माण हो गया। पहले बनेगा एमाइड और एमाइड के बाद कौन से यौगिक का निर्माण हो जाता है? कार्बोक्सिलिक अम्ल का निर्माण हो जाता है। और ये वापस जल अपघटन किया जाता है, ये क्षार की उपस्थिति में किया जाता है या क्षारीय माध्यम में किया जाता है। अगर हम साइनाइड की जगह आइसोसाइनाइड ले, ये ले लिया isocyanide C H three C H three N C isocyanide है। इसका करेंगे जल अपघटन, तो जल के अणुओं की आवश्यकता होगी दो। कितने अणुओं की आवश्यकता होगी? दो जल के अणुओं की आवश्यकता होगी। ये सी एच थ्री है, ये एन है, इस एन पर दो हाइड्रोजन के परमाणु प्रतिस्थापित हो जाएंगे, बन जाएगा एमीन। क्या बन जाएगी? C H three N H two, प्राथमिक एमीन बन जाएगी। फिर ये जो जल के ओ एच के आयन बचे, इस कार्बन को लेकर के बना लेंगे कार्बोक्सिलिक अम्ल, तो एक बन जाएगा H C O O H, तो ये भी बनाता है कार्बोक्सिलिक अम्ल, और उसके साथ क्या बन जाती है? एक डिग्री एमीन। तो ये तो हो गया साइनाइड और ये हो गया आइसोसाइनाइड का जल अपघटन। साइनाइड का जल अपघटन करेंगे तो पहले बनेगी एमाइड, एमाइड के बाद क्या बन जाएगा? कार्बोक्सिलिक अम्ल। और आइसोसाइनाइड का जल अपघटन करते हैं तो एक तो बनती है प्राथमिक एमीन, एक क्या बनता है? कार्बोक्सिलिक अम्ल। दूसरा रासायनिक गुणधर्म है नंबर दो अभिक्रिया है, वो अभिक्रिया थार्प अभिक्रिया। थार्प अभिक्रिया नेम रिएक्शन है, एग्जाम में पूछ सकते हैं, जानकारी में रखना। दूसरी अभिक्रिया थार्प अभिक्रिया, इसमें क्या होता है? साइनाइड की अभिक्रिया साइनाइड के साथ सोडियम धातु की उपस्थिति में शुष्क ईथर के माध्यम में करवाई जाती है, तो निर्माण होता है इमिनोसाइनाइड का। किसका निर्माण होता है? इमिनोसाइनाइड का निर्माण होता है। इसे कहा जाता है थार्प अभिक्रिया। जैसे ये हमने साइनाइड ले लिया, methyl cyanide C H three, ये सी ट्रिपल बॉन्ड एन, इसकी अभिक्रिया करवाई दूसरे मेथिल साइनाइड अणु के साथ, उसको मैंने इस प्रकार से लिख दिया सी एच टू, ये एच एक नीचे की तरफ लिख दिया, ये C triple bond N. Cyanide की अभिक्रिया साइनाइड के साथ करवाते हैं, किस धातु की उपस्थिति में? सोडियम धातु वर्सेस शुष्क ईथर, ईथरीय माध्यम में करवाई जाती है। जब करवाई जाती है तो ये हाइड्रोजन का परमाणु इस नाइट्रोजन पर प्रतिस्थापित हो जाता है, तो यहाँ पर ट्रिपल आबंध है, एक बंध टूटेगा, पाई बॉन्ड टूटेगा, एक सिग्मा बॉन्ड बन जाएगा एच के साथ, और एक कार्बन की संयोजकता मुक्त होगी, वो इस मेथिल समूह के साथ जुड़ जाएगी और ये यौगिक बन जाएगा। क्या बन जाएगा? सी एच थ्री, ये कार्बन ट्रिपल आबंध था, वहां डबल आबंध बनेगा, ये नाइट्रोजन इस नाइट्रोजन से आकर के जुड़ गया ये हाइड्रोजन। कार्बन की एक संयोजकता मुक्त हुई, इस मुक्त संयोजकता पर यह जुड़ जाएगा सी एच टू का समूह, ये जुड़ गया सी एच टू का समूह, फिर इससे जुड़ा हुआ सी ट्रिपल बॉन्ड एन, इसको बोलते हैं इमिनोसाइनाइड। कौन सा यौगिक का निर्माण होता है? इमिनोसाइनाइड का निर्माण होता है। इमिनोसाइनाइड, इमिनोसाइनाइड यौगिक का निर्माण होता है। इस अभिक्रिया को कहा जाता है थार्प अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया कहा जाता है? थार्प अभिक्रिया कहा जाता है। अगली अभिक्रिया है अभिक्रिया नंबर तीन, वो है अपचयन अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया है भाई? अपचयन अभिक्रिया, जिसका नेम रिएक्शन भी बोलते हैं, इसका नाम भी है मेंडियस अभिक्रिया, जो हम पहले पढ़ चुके हैं। कौन सी अभिक्रिया? मेंडियस अभिक्रिया। तो साइनाइड का अपचयन L I L H four या सोडियम एथॉक्साइड उत्प्रेरक की उपस्थिति में किया जाता है तो निर्माण होता है भाई एमीन का। साइनाइड से बनेगी प्राथमिक एमीन और आइसोसाइनाइड से बनेगी द्वितीयक एमीन। जैसे ये ले ली, ये साइनाइड है, C H three C N, इसका अपचयन किया जाता है, मीन्स हाइड्रोजन परमाणु के साथ अभिक्रिया करवाई जाती है। L I L H four उत्प्रेरक ले सकते हैं, या ले लिया हमने sodium ethoxide C two H five O H plus N A, दोनों में से कोई ले सकते हैं। जब ये लेंगे तो इसके परमाणु की संख्या ले ली, दो यहाँ दो यहाँ जुड़ जाएंगे, कितने परमाणु प्रयुक्त होंगे, चार, और ये बन जाएगी प्राथमिक एमीन। क्या बन जाएगी, प्राथमिक amine. C H three C H two N H two, एक डिग्री एमीन का निर्माण हो जाएगा। किसका निर्माण हो जाएगा, एक डिग्री एमीन का निर्माण हो जाएगा। परंतु यही अभिक्रिया आइसोसाइनाइड का अपचयन किया जाता है, C H three N C अपचयन करना है। अपचयन करेंगे तब जो उत्प्रेरक प्रयुक्त किया जाता है वो उत्प्रेरक कौन सा होगा, L I L H four, L I L H four या सोडियम एथॉक्साइड, जिसको हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं ओ एन ए। इन उत्प्रेरकों की उपस्थिति में करवाएंगे तो यहाँ पर इसके परमाणु की आवश्यकता कितनी होगी, चार की, एक तो जुड़ जाएगा इस पर और तीन जुड़ जाएंगे इस कार्बन पर, बन जाएगा क्या, ये बन जाएगा सी एच थ्री, ये एन, ये एच, ये सी एच थ्री। कौन सी एमीन बन गई, दो डिग्री एमीन बन गई। कौन सी एमीन बन गई, दो डिग्री एमीन। इस अभिक्रिया को कौन सी अभिक्रिया बोलते हैं, मेंडियस अभिक्रिया। नेम रिएक्शन है, साइनाइड और आइसोसाइनाइड का अपचयन करते हैं L I L H four या सोडियम एथॉक्साइड की उपस्थिति में, तो साइनाइड से तो बनेगी एक डिग्री एमीन, आइसोसाइनाइड से बनेगी दो डिग्री एमीन। इसे बोला जाता है मेंडियस रिएक्शन, मेंडियस अभिक्रिया। अगली अभिक्रिया है ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक के साथ, नंबर चार आर एम जी एक्स के साथ अभिक्रिया, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक के साथ अभिक्रिया। यह अभिक्रिया भी शुष्क ईथर की उपस्थिति में होती है। यह अभिक्रिया करवाएंगे तो यह अभिक्रिया में साइनाइड ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक के साथ अभिक्रिया करके एक मध्यवर्ती इमिनो यौगिक का निर्माण करता है, जिसका जल अपघटन करने पर कार्बोनिल यौगिक प्राप्त होता है। जैसे ये है C H three C N, ये ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक ले लिया हमने, आर आर एम जी एक्स की जगह ले लिया ये C H three M G X, C H three M G X. जब इसकी अभिक्रिया इसके साथ करवाते हैं तो ये जो एल्किल समूह है ये प्रतिस्थापित हो जाता है इस कार्बन पर, बाकी वाला समूह है वो प्रतिस्थापित हो जाता है इस नाइट्रोजन पर, और ये इमिनो यौगिक बन जाएगा। क्या बन जाएगा, सी एच थ्री, ये बन गया सी एच थ्री, ये कार्बन, इससे भी एक सी एच थ्री समूह आकर के जुड़ गया, ठीक है। फिर क्या है, एन, ये रहा डबल बॉन्ड एन, इसकी एक संयोजकता खाली, ये हो गई खाली, उससे आकर के जुड़ गया M G X, M G X. अब इसका किया जाता है जल अपघटन। क्या किया जाता है भाई, जल अपघटन किया जाता है। एच ओ एच के साथ अभिक्रिया करवाई जाती है। ये ले लिया मैंने एच, ये ले लिया मैंने ओ, ये ले लिया मैंने एच। एक जल का अणु हमने और ले लिया, ये एच और ये ओ एच। कितने जल के अणु है, दो। और ये जो हमने यहाँ पर अपघटन किया वो कौन सा अपघटन है, जल अपघटन, जल अपघटन। और ये यौगिक बना मध्यवर्ती यौगिक, इस यौगिक को कहा जाता है इमिनो, कौन सा यौगिक है? इमिनो यौगिक है, जो मध्यवर्ती यौगिक है। अब जैसे ही अपघटन करेंगे ये यहां से टूटेगा, ध्यान से देख लेना, ये सी एच थ्री, ये सी ओ, सी एच थ्री, ये यहां से बाहर निकल जाएगा, किसके रूप में? एन एच थ्री के रूप में। पीछे क्या रह गया? मैग्नीशियम हेलो हाइड्रोक्साइड पीछे बच जाएगा या बाहर निकल जाएगा। मुख्य उत्पाद के रूप में क्या बन गया? C H three C double bond O C H three, carbonyl यौगिक बन गया। मीन्स किसका निर्माण हो गया? कीटोन का। और सह उत्पाद के रूप में बाहर क्या निकल जाएंगे? एक तो निकल गया अमोनिया, एन एच थ्री का अणु, एन एच थ्री का अणु, एक क्या निकल गया? मैग्नीशियम का हेलो हाइड्रोक्साइड निकल गया बाहर, सह उत्पाद के रूप में निकल जाएंगे बाहर। ये हो गया ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक के साथ अभिक्रिया किसकी? साइनाइड की। करवाएंगे तो पहले तो बनेगा इमिनो यौगिक, और इमिनो यौगिक का जल अपघटन करते हैं तो किसका निर्माण होता है? कार्बोनिल यौगिक कीटोन का निर्माण होता है। और ये अभिक्रिया है, ये भी किसकी उपस्थिति में संपन्न होती है? ईथर की उपस्थिति में संपन्न होती है। लास्ट एक अभिक्रिया, पांचवी अभिक्रिया पढ़ लेते हैं हम, और वो है योगात्मक अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया? योगात्मक रिएक्शन। ये योगात्मक अभिक्रिया वो केवल आइसोसाइनाइड के द्वारा प्रदर्शित होती है। ये अभिक्रिया केवल किसके द्वारा प्रदर्शित होती है? आइसोसाइनाइड। आइसोसाइनाइड, आइसोसाइनाइड इस प्रकार की अभिक्रिया प्रदर्शित करते हैं। केवल व केवल कौन से यौगिक प्रदर्शित करते हैं? आइसोसाइनाइड, जिसमें ये हेलोजन या गंधक या ऑक्सीजन परमाणु के साथ अभिक्रिया करके योगात्मक यौगिक का निर्माण करते हैं। आइसोसाइनाइड की अभिक्रिया गंधक के साथ करवाएंगे तो बन जाएगा मेथिल आइसोथायोसाइनेट। क्या बन जाएगा? मेथिल आइसोथायोसाइनेट। और ऑक्सीजन परमाणु के साथ करवाएंगे या किसी ऑक्सीकारक परमाणु के साथ या यौगिक के साथ करवाई जाती है तो बनता है मेथिल आइसोसाइनेट। क्या बनता है? मेथिल आइसोसाइनेट। जैसे ये ले लिया हमने C H three N C isocyanide है, इसकी अभिक्रिया करवाई हमने गंधक के साथ। किसके साथ अभिक्रिया करवाई? गंधक के साथ करवाई। जब करवाते हैं तो ये यौगिक बन जाता है सी एच थ्री, ये एन, ये सी डबल बॉन्ड एस, और इसको बोलते हैं मेथिल आइसोथायोसाइनेट। क्या बोलते हैं इसको? Methyl isothiocyanate, methyl isothiocyanate, thiocyanate, methyl isothiocyanate यौगिक का निर्माण होता है। इसी प्रकार आइसोसाइनाइड की अभिक्रिया अगर ओजोन के साथ करवाते हैं, ये ले लिया आइसोसाइनाइड C H three N C और अभिक्रिया करवाई ओ थ्री के साथ। ऑक्सीकारक होता है ओजोन, जो ऑक्सीजन का दान कर देगा, ऑक्सीजन परमाणु का ओ टू गैस के रूप में निकल जाएगा बाहर। जब अभिक्रिया करेगा तो इस प्रकार का यौगिक बन जाएगा। क्या बन जाएगा? सी एच थ्री, ये N double bond C double bond O, इस प्रकार का यौगिक बन जाएगा। इसको बोलते हैं मेथिल आइसोसाइनेट।
क्या बोलते हैं? मेथिल आइसोसाइनेट, MIC के द्वारा इसको प्रदर्शित कर सकते हैं। इन यौगिकों को कहा जाता है योगात्मक यौगिक। और ये हो गए इसके रासायनिक गुणधर्म पूरे। एक बार वापस देख लो। जल अपघटन, साइनाइड और आइसोसाइनाइड का जल अपघटन करते हैं तो कौन से यौगिक का निर्माण होता है? कार्बोक्सिलिक अम्ल का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है? कार्बोक्सिलिक अम्ल का। एक है थार्प अभिक्रिया, नेम रिएक्शन है, इंपॉर्टेंट अभिक्रिया है। साइनाइड की अभिक्रिया साइनाइड के साथ करवाई जाती है सोडियम धातु व ईथर की उपस्थिति में, तो निर्माण होता है इमिनोसाइनाइड का। इस अभिक्रिया को बोला जाता है थार्प रिएक्शन या थार्प अभिक्रिया। दूसरा अपचयन अभिक्रिया, ये भी नेम रिएक्शन है जिसका नाम है मेंडियस अभिक्रिया, जिसमें होता क्या है, साइनाइड और आइसोसाइनाइड का अपचयन किया जाता है L I L H four या सोडियम एथॉक्साइड उत्प्रेरक की उपस्थिति में, तो साइनाइड से बनती है एक डिग्री अमीन और आइसोसाइनाइड से बनती है दो डिग्री अमीन। अगली अभिक्रिया ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से, जब साइनाइड की अभिक्रिया ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक के साथ करवाते हैं कि मध्यवर्ती यौगिक बनता है इमिनो लवण, और इमिनो लवण का जल अपघटन किया जाता है, दो जल के अणुओं के साथ अभिक्रिया करवाई जाती है, निर्माण होता है कार्बोनिल यौगिक या कीटोन का निर्माण होता है। लास्ट एक अभिक्रिया और है योगात्मक अभिक्रिया, जिसमें कार आइसोसाइनाइड योगात्मक अभिक्रिया केवल आइसोसाइनाइड यौगिकों के द्वारा प्रदर्शित होती है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है ये कौन से यौगिकों के द्वारा प्रदर्शित होती है? आइसोसाइनाइड यौगिकों के द्वारा, जिसमें ये हेलोजन के साथ या गंधक के साथ या प्रबल ऑक्सीकारकों के साथ अभिक्रिया करके एक यौगिक उत्पाद का निर्माण करते हैं। जैसे गंधक के साथ अभिक्रिया करवाई तो एक यौगिक बना मेथिल आइसोथायोसाइनेट, और ओजोन के साथ अभिक्रिया करवाई तो ऑक्सीजन गैस निकल जाएगी बाहर, इसमें ऑक्सीजन का परमाणु जुड़ जाएगा और निर्माण हो जाएगा मेथिल आइसोसाइनेट का। ये हो गए रासायनिक गुणधर्म, इसका ले लो एक बार स्क्रीनशॉट। ये हो गया भाई हमारा साइनाइड और आइसोसाइनाइड, जिनके बारे में आज हमने अध्ययन किया। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर समझ में आया हुआ है तो इसको लाइक, सब्सक्राइब व शेयर करें। अगली क्लास में हम अगले टॉपिक की चर्चा करेंगे। धन्यवाद। Thanks for watching.